हेलो एवरीबन वेलकम बैक टू इंस्पाइरिंग एजुकेशन प्लस आज हम लेवल 6 से शुरू करेंगे लेवल 6 के लिए अपना नया एक टॉपिक रहेगा जिसका नाम है दोनों को जब कमबाइन करेंगे तब होगा combination का गस्म फिर्स्ट एक एक्जाम्बल समझते हैं, अगर कोई सम है, 15 प्लस 6, तो अब हम कैसे करेंगे इसे, 1, 5, 15, प्लस 6 करने के लिए यहाँ पे बिड्स अविलेबल नहीं है, तो प्लस 6 का फॉर्मूला क्या लगेगा, माइनस 4, प्लस 10, अब यहाँ पे माइनस 4 भी अविलेबल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, माइनस 4 के स्मॉल फ्रेंड्स को देखेंगे, प्लस 1, माइनस 5, और प्लस 10 कर देंगे, करेक्ट, हमने क्या किया, स्मॉल फ्रेंड और बिग फ्रेंड दोनों को कम्माइन किया, प्लस 6 के लिए हमने माइनस 4 लिया, माइनस 4 भी नहीं था, तो हमने किया, प्लस 1, माइनस 5, प्लस 10 को आड़ किया, तो यह हमारा कॉम्बिनेशन फॉर्मूला बना, प्लस 6 के लिए, हम यहाँ पे नोट दाउ के लिए क्या किया हमने माइनस 4 तो माइनस 4 जब अविलेबल नहीं था हमने उसके लिया प्लस 1 माइनस 5 प्लस 10 ये फॉर्मुला प्लस 6 के लिए किया अब देखिए ऐसे ही हम और एक सम्ट सॉल्व करेंगे 15 प्लस 7 अब 15 प्लस 7 यहाँ पे अविलेबल नहीं है प्लस 7 का बिक फॉर्मुला भी हम नहीं ले सकते है तो हम क्या करेंगे प्लस 7 का बिक फॉर्मुला क्या है माइनस 3 प्लस 10 तो हम माइनस 3 का स्मॉल फ्रेंड लेंगे माइनस 3 का स्मॉल फ्रेंड क्या है प्लस 2, माइनस 5 और प्लस 10 कर देंगे तो आंसर हमें मिलेगा 22 प्लस 7 का हमने फ़रू लग्या लिया प्लस 2, माइनस 5, प्लस 10 ये हमने small friend लिया ये हमने big friend लिया इसे कहते हैं combination I hope concept समझगे आया है और एक sum हम करेंगे इसका answer मिला हमें 21 इसका answer मिला 22 और एक example समझ लेते है 15 प्लस 9 अब ये हमने की है 15 प्लस 9 अविलेबल नहीं है प्लस 9 का small friend भी अविलेबल नहीं है तो हम क्या करेंगे प्लस 9 का small friend क्या हैगा माइनस 1 माइनस 1 का small friend लेंगे माइनस 1 का small friend है प्लस 4 माइनस 5 और प्लस 10 कर देंगे तो answer हमें मिलेगा 24 तो हमने formula क्या लिया इसके लिए प्लस 4 माइनस 5 प्लस 10 यही चीज combination के लिए हमें help out करती है जब कहीं पे भी अगर big formula नहीं लगता है तो जो हमें digit मिला है उसका small formula लेना है और फ्लस 10 कर देना है ताकि वो big formula भी use कर सके small friend और big friend दोनों को combine करके combination के sum sum कर सकते हैं I hope concept समझ में आया है इसको अच्छे से याद कर लीजिए ताकि जब हम next video में ऐसी ही समुझ करें तब कोई भी problem ना हो thank you so much for watching this